जोधा अंगर वाई इतिहासिक दावा नहीं करता है इसका उद्देश किसी भी समुदाय की भावनाओं को ठेश पहुचाना नहीं है कहां खोए हो यो जोधा शेंशा ने क्या कहा चान बेकम के विशे में जोधा मोती तुमने कभी सुना है कि किसी राजा को पढ़ना लिखना ना आता हूँ उसने शिक्षान अपराप की हूँ ये क्या कह रहे हैं आप ऐसा कोई राजा नहीं हो सकता ऐसे राजा है मोती स्वयम मुगल सल्दनत की शेंशा ये क्या कह रहे हैं आप हमें विश्वास नहीं होता पहले तो हमें भी विश्वास नहीं हुआ था परन तु यही सत्ती है निरक्षिर होते होब भी वो कितनी खुशलता से प्रेकारे को संभालते हैं है ना ये प्रशनसा की बात और आप इतने महिनों से हर बार उन्हें पत्र पे पत्र लिखती रही अब समझ में आया कि शैंशा से मनमटा और दूर करने के सारे प्रयास क्यों निश्वल हुए आपके हां वो अपने पत्र किसी और से पढ़वाते रहे हम आपके सरहाना करना च कुशलता पर बड़ी प्रसंता है आपकी रानी जोधा मोती कल प्राहतर सबसे पहले ये पत्र शैंशा तक पहुचा देना हमें आज रातरी की बहुत व्याकुलता से प्रतिक्षा है शैंशा हमें भी आज रात का बेस अबरी से इंतसार है जोधा भीक उस पत्र में अब हमें समझ में आया उस रात दी वह हमारे कख्ष में आकर ऐसा क्यों कह रहे थे कि हमने अमंत्रित किया है ए भगवान किसी ने उन्हें कुछ और पढ़कर सुनाया और हम उन्हें दोश दे दे रहे उन्हें धक्का दे दिया ये क्या कहरें जोधा आप कोई आपके साथ अब आपका संकेत किसकी और है जोधा मामंगा क्या तरिकत ऐसा और कौन कर सकता है सुजामिल भाईसा के प्रक्रान में भी उन्हें नहीं सब कुछ किया था हमें समझ नहीं आता कि मामंगा को आपसे क्या शत्रूता है ये तो हम नहीं जानते मोती परन्तु इतना जानती कि उन्हें अपने किये का दंड मिल गया उनके क्रिया कलापों के कारण शेहनशा के द्रिष्टी से वो नीचे किर गई अब हमें मामंगा के विश्य में चिंता है भी नहीं चिंता है तो चांद बेगम की वो क्यो इतनी भाईबीत है और वो क्यो शेहनशा से साहता चाहती है आदाव जावीदा वेगम आपने याद फरमाया आदाव वेश्म खान आव आव तशीफ रखो हमें तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी है हम सोच रहे थे कि तो हमारी अमीजान की सबसे खास खौजा सरा हो और देखा जाये तो महर में सारी खौजा सरा से सबसे कुप्सूरत दी है ना यह तो अपकी जरह नुमाजी है, उसुर। हाँ, लेकिन न, एक कमी है तुम्में, तुम्हें सजने सबरने की अदाब बिल्कुल नहीं आती। आज हमने तुम्हें इसी लिए बुढाया है। अदाब जाब दा, बेगम। सलाम, सकीरा, पहनेजीर की खुबसूरती में तुम्हारा कितना बड़ा हाथ है, यह तो सब जानते हैं। हमें मालूम है, जब हमने वो कोशिश करी, तो सब गरबर हो गया। लेकिन हमें पूरा यकीन है, आज रेशम की बारी में कोई गरबर नहीं होगी। तुम्हें रेशम को बहुत खुबसूरत करना है, इसका चहरा अच्छे से लिखार देना, ठीक है। हम जैसे कहिना, वैसे सब कुछ करते रहना, ठीक है। नहीं नहीं, जाभी ताभीकम। मैं ऐसे ही ठीक हूँ, कि इस इनायत की कोई जरूरत नहीं है। जरूरत है, चलो-चलो, चलो दीसे, बेटो। है अल्ला, कितने कूप सूरत लगरी हो, रेशम खान। बिलकुल पैचानी ने जारी। नैना कहती थी, तुम्हारे कुप सुरीजी में एकदम चार चांद लग जाएंगे। वजीर आलिया की बहु है, इसलिए ये सब सहना पर रहा है। या अल्ला, बचाओ मुझे इस पलासे। चार दर्वाजे बाहर आने के, दो दर्वाजे अंदर जाने के। इसका मतलब है, और ना जाने कितने। पेशिदा रास्ते छिपे होंगे इस महल में। क्या कर रही हो या। मैं ये तारे गिन रही हूं। लेकिन देखे न, दिन में तारे कहीं छुप जाते हैं। इसलिए रात हने का इंतजार कर रही हूं। तुम उस दन हमारे होजरे में आई। उसके बाद आदम खान के होजरे में कही। क्या करती क्या रहती हो तो पूरे महल में है प्ष्छ सिभताना मत वर मैंना गुडिया दूने निकली थी और ही मेंना उसने कई छुपा की रखी है जैसे दिखती हो जैसे ओने नहीं है ना क्यों यह मैं चेहनाग ने दिखती है सच बात बता। तुम पागल हो या पागल होने का नाटक कर रहे हैं। मैं पागल नहीं हूँ। जोधा बेगम कहती है कि मैं बहुत समझदार हूँ। दिल तो नहीं मानता कि तुम पागल हो। लेकिन अगर तुम्हारी बेगाम जोधा तुमसे कह रही है कि तुम समझदार हूँ, तो तुम पागल हूँ, बाकई पागल हूँ, इस बात कान खुल के सुन में, महल में यावा, जिनाख काम के भटकने के ज़रूरत नहीं, वो क्या है ना कि महल में सारे लोग अच्छे नही समझे, लेकिन जोधा बेगम के होजने में तो जा सकती हूँ ना, वो बहुत अच्छी है, और वो मुझे मना भी नहीं करती बहुत शातिर है या औरत, किसी को मुझे पर शक नहीं हुआ, लेकिन ये मुझे पागल मानने को तयार नहीं इससे संभल कर रहना पड़ेगा, लेकिन जाने अंजाने सच बात कह गई आप महा मंगा, कि इस महल में सारे लोग अच्छे नहीं बुरों से पच कर, अच्छो का इस्तिमाल करके, मुझे वो रास्ता खोजना है जिससे मैं जलाल से अपना इंतिकाम ले सकूँ जोधा बेगम, क्या ये वही काड़ा है जो आप हमें रोज देती हैं? अगर है तो हम इसे हरकिस नहीं पियेंगे, ये बहुत कड़वा है? बिल्कुल नहीं, ये वो नहीं है पीची आप सच कह रही हैं न, हमसे जूट तो नहीं बोल रहे हैं? रुकया बेगम, आप जानदिया बिल्कुल रहीम की तरह बाहरे बना रही है पीडी जेसे, आवश रख्याप की स्वास्त के लिए याल्ला, ये तो वही कड़वा काड़ा है, जोधा बेगम आपने हमसे जूट बोला, अरे हमने आपसे जूट थोड़ी ना कहाँ? ये काड़ा तो उस काड़े से भी अधिक कड़वा है परन्तो आपके लिए आवश्यक है, पीलीजिये ना पूरा ठीक है क्या हुआ जोधा बेगम, आपका दिमाग कहीं और है, आपको कहीं जाना तो नहीं है शेहिंशा ने तो नहीं बुला आपको, अगर ऐसा है तो आप जाईए, हम किसी बांदी को बुला लेंगे नहीं नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है, बस हमारी मन में कुछ और चल रहा है, यदि आपके आग्या है तो पुछें आपसे बेशक रुकया बेगम, आप चांद बेगम की विशे में कुछ चांदी है नहीं, हमने तो ये नाम कभी पहले नहीं सुना, लेकिन हाँ, सलीमा बेगम ने हमें बताया था, कि वो मर्हूम बाट्शा, जन्नत आशियानी, हुमायू साहब की बेगम थी, और ये खास बेगमों का रिवास भी उन्होंने ही बनवाया था इसलिए तो जलाल की तीन खास बेगमें है, लेकिन तीनों में से सबसे खास वो होगी, जो मर्यम जमानी बनेगी जोधा बेगम, आप नहीं जानती ना, जो बेगम मुगल सल्तनत को उसका अगला वलियाहत देगी, उसे ही बेगमें खास का ओदा मिलेगा और वो हमीशा हमीशा के लिए सबसे खास हो जाएगी, और इस बार वो खुश नसीब बेगम हम है, वैसे आप भी काफी खास बेगम बन गई है शेहन्शा की, नहीं? आ, या अल्ला, ये सरदर्द, ये फिर से शुरू हो गया जोधा बेगम, हम अभी आपके लिए लेब बना कर लाते हैं, आपकी सर में मालिश कर देंगे, ठीक है? जी, शुक्रिया इस खत ने हमें कौफ में डाल दिया है, गुल बदन बेगम, ना जाने वो कहा होगी, इस हाल में होगी? बजा फर्मा रही है आप भावी जान, इतने सालों से तो उनकी कोई ख़बर नहीं मिली, और अब यकायक उनका ये खत मिलना, कुछ तो है आदाब मालिक आयाज़ा आदाब महा मंगा आपने हमें याद किया? जी, आप से एक जरूरी मौमले पर मसलत करनी है माहम? जी, हुजूरी आपको चान बेगम याद है ना माहम? एक वक था जब आप उनी की खिदमत में थी जी, सही फर्मा रही है आप, हमने बरसो खिदमत की है उनकी, बहुत नेक खातुम थी मरहूम जन्नत आशियाने बादशाह हुमायोस सहब की भरोसे मन थी और अफकान बादशाह शेर्शाह सुरी के साथ हुई जंग में कहीं लापता हो गई वो मलिकायासम तब से लेकर अब तक उनका कोई सुराग नहीं मिला है। बहुत खातरनाक जंग थी वो हर कोई भाग रहा था, यातना दिलाएं उस जंग की कितना कुछ सहना पड़ा मरहुम जन्नत आशियाने बादशाह हुमायोस सहब को माफ के जेगा लेकिन याकायक ये ये बात कहा से छिड़ गई। क्योंकि उनका लिखावा पैगाम जोधा बेगम को मिला है। इससे ये साफ जाहिर होता है कि वो बड़ी मुश्किल में हैं और उन्हें मदद की सक्स जरूरत है। इसलिए आपको और जीजी अंगा को बुलाया गया है। आप उनको कवीब से जानती थी। शायद आपको ही रास्ता तज्वीज कर सकें। इस पैगाम से तो साफ जाहिर है कि वो किसी बड़े खत्रे में हैं और उन्हें हमारी मदद की जरूरत है। पर तुर जाने क्यों वो सामने नहीं आ रही है। मौफी चाहेंगे मलिक आजब। लेकिन हमें लगता है कि ये कोई अफ़ा है या किसी की साज़श है। क्योंकि इतने सालों बाद यकायक चान बेगम का खत आपको मिलना। अचानक उनका पता चलना हमें थोड़ा अजीब लग रहा है। क्योंकि अगर वाकई चान बेगम साहिबा कहीं हैं तो पहले ही उन्होंने अपना नाम जाहिर क्यों नहीं किया। वो खुद क्यों नहीं आपके सामने आई। उन्होंने खत क्यों लिखा आपको। शायद उन्हें किसी का खौफ हो और वो सही वक्त के इंतजार में हो? मलिक आजम वो एक मुगल बेगम है और मुगल बेगम को किसी से कोई खौफ नहीं हो सकता, ऐसा हमें लगता है. खेर और किसी चीज की जानकारी आपको चाहिए? नहीं. तो क्या हमें इजाज़त है? खुदा हाफिज. खुदा हाफिज. हो सकता है जो माहम ने कहा वो सही है. लेकिन अगर ये खत वाकई चानक बेगम का है, तो वो वाकई किसी बड़े खत्रे में है. सच में? हाँ, जोधा बेगम. उसके बाद कान बाब ने हमारे लिए एक और उस्ताद रखे. बड़े करतमिजास थे वो. और जानती है उनके साथ क्या हुआ? क्या किया उपने उन बिचारों के साथ? कुछ नहीं, बस एक दिन हमने अपने साथ शिकार पर ले गए और हम नहीं जानते कि वो कैसे को गए? बहुत नहीं को अफ़सा हो गए कि उन्होंने आग राही छोड़ दिया. बड़े उपद्रवीथ है आप बच्पन में? हमने कुछ नहीं किया, जोधा बेगम. बहुँ बस हमें पढ़ाना चाहते थे हमने शिकार करना. एक बात तुम माननी होगी शैंशा, आपने भले यो अपचारिक शिक्षा नहीं लिये, परन्तो आपकुन सारी बातों का ग्यान है, जो किसी भी ग्याने व्यक्ति को होता है. बस अल्ला का फजल है जोधा बेगम. उन्होंने अच्छी आदाश बक्षी है मैं. पूनर तो आप में भरे पड़े हुए है. बेशक्त. लेकिन आपकी मुकाबले कहां? रहने दीजिये. शैंशा, एक बात बताईए. आप इतने बड़े शैंशा हैं, आपको ऐसा नहीं लगता कि आपको पढ़ना लिखना आना चाहिए? क्या आप हमें कमें निकाल रही हैं, जोधा बेगम? शैंशा, आप तो बुरा मान गए. हमारे कहने के. आप कितनी जल्दी घबरा जाती हैं, तो बस आपके साथ मज़ाख कर रहे थे. हमें आपको छेडना च्छा लगता है, जोधा बेगम. लेकिन सच कहें तो, हम बाके बहुत कुछ सीखना चाहते हैं अपनी जिन्दगी में. अगर आपकी जैसा उस्ताद हो, तो और भी बैतर है. यमारे लागत परेशान करने के बावजूद हमें छोड़ कर नहीं भागेगा. जैस कहें जोधा बेगम, अगर आप हमें सकाएंगी ना, तो हम सब कुछ यूँ चुट्कियों हमें सीख जाएंगे. छोड़िये, जब देखो तब हमें छेड़ते रहते हो आप. शेंशा, अब आप जान बेगम के बारे में कैसे पता लगाएंगे? उन्होंने पतर में तो कुछ भी नहीं लिखा, कि वो कहा है, किन परcingती हों में है? लेकिन भेवी उन्हें हराल में ढूना हमारा फर्स जच होता है विकम वो हमारे वालिद साप की जोगम है और उन्हें जान खत्रे में हैं और उन्हें बचाना हमारा फर्स है आखिरकार अम्भी तो उनके बेटे ही हुए एक बात हमें समझ में नहीं आई इतने वर्षियों पहले वो गुम हो गई थी फिर आज अचानक से उन्होंने संदेशा क्यों भेजा कही ऐसा तो नहीं कि उन्हें इस महल में किसी वैक्ती से कोई अज्सुरक्षा हो आप सही फर्माती है जोधा विकम लेकिन इन सबी सवालों के जवाब अब वो ही हमें दे पाएंगे पर तो आप उन्हें ढूने के कैसे हैं आप उन्हें ढूने का एक रास्ता है हमारे पास जोधा विकम जर्रा नवाजी के लिए शुक्रिया शैंशा तर्शीर फखिये अदाब प्रिनाम शैंशा आपने याद किया तबस्ट्रम अद्गा साब और टोडल मिल साब को छोड़कर बागी साब लोग हमें अकेला छोड़ते हैं शैंशा मौमला क्या है अद्गा साब हम चान बेगम के बार में पता लगाना चाहते हैं जानना चाहते हैं कि उन्हें हुआ क्या था कि अचानक एक खास बेगम इस तरह से गायब कैसे हो गई बजा फरमाया हुजूर आपने जरूर इसके बीचे कोई कहरा राज है अद्गा साब ये राज बड़ा भी है और खतरनाक भी है इसलिए हमने अब लोगों को है बला है ताकि आप लोगों के वैयां पर तब उसम्चान बेगम की तस्वीर बना सके जरूर इसके बार खतरनाक भी है कि अब गाम भीजने में इसके मदद किसने की तुमने तुमने किसने की मदद कि अब जैन्शाह से मदद चाहिए तुम्हें क्या पुछ रहा हम तुम्हें शैन्शाह से मदद चाहिए हम जितने दुबाली मदद करें के वो कम है तुमसे बात करें जैन्शाह तस्वीर तैयार है अगली बारे से चुर्जात की तो खुदा किसम कुछ करने सुनने के लायक नहीं रहोगे तुम्हें जिन्दा दफन करवादेंगे तुम्हें कि तुम्हें जितने करें तुम्हाने बदद करने के लिए कोई आइगा आरे जिन्दक यही कुझरी और यही कुझरेगे यही सड़ोगे तुम और उसके बाद यही मर भी जाओगी यहां से बाहर में करने के कोई कुझाइश नहीं है, समझें? तुम्हाने बदाने के लिए जो नाम से पाइगाम लिख रहा है, के तुम्हें मदद की जरूत है वह जो कोई दिया, उससे तो हम धून निकाले और उससे निपटलेंगे लेकिन तुमसे करेंगे हम आखरी बात हमें उस खजाने का पता वो रास चानना है, जो तुम्हारे दिमाग में दफन है में उस खजाने का पता दो, चान बेगम इसको बत फेहमी में मत रहा तुम यहां कोई पहुँच जाएगा तुम्हाने मदद करने के लिए कोई नहीं आएगा मदद तो दूर, यहां परिष्टों को भी नी पता चलेगा कि हमने तुम्हें कहा चुपा कर रखा है जान बेगम, तारे दुनिया यही जानती है कि तुम जिंदा नहीं और अगर तुम्हें हमें खजाने का राज वो पता नहीं बताया तो हम बाखाएं, तुम्हें मोर देंगे